मोबाईल जपटने वालों के होसले बुलंद पुलिस कोतवाली के महज 500 कदम की दूरी से पैदल यातरी से छीन ले गए मोबाईल बयाना में मोबाईल जपटा देखकर ले जाने को वारदाते रुकने का नाम नहीं ले रही है आए दिन हो रही इनवारदातों से आमजन में भैव्याप्त है आज शाम आठ बजे फिर मोबाईल पर बात कर रहे एक पैदल यूवक से बाईक सवार दो यूवक जपटा दे कर मोबाईल को छीन कर भाग गए पीडित पूरन सिंग रामसरुक जाती को ली निवासी गैस गोदाम के पास ने बताया कि आज बीती रात के शाम आठ बजे बाजार से काम कर मोबाईल पर बात करते हुए अपने घर जा रहा था रास्ते में कचैरी गेट के पास जहागीर गेट के सामने बाईक पर बैठे हुए यूवक ने मेरे मोबाईल पर जपटा मार कर मोबाईल को छीना और तेजी से बाईक को ले गया खबर लिखे जाने तक पुलिस में मामला दर्ज नहीं किया गया था मैं रात को पैदर-पैलर रस्ते में आ रहा था पीछे से बात करते हुए आ रहा था में मोबाल हाट में था मेरे और पीछे से दो मोटर साइक पर दो लड़के आये थी वहाट में से मोबाल फशा की शीड गायव हो गया को जगे पर यह वात हैं गड़िश मार्केट से निकलते ही पहले होड़िंग बोड़ के या उसके जश्म नीचे की वात हुए पूरण चंद सनफ रामशरूप रहने वाला दमदमा रोड़कां गैसे गोजाम के पास जाती जाती कोली